So hello friends, welcome back to another new video. And दोस्तों आज का ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट एंड हटके टाइप का रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों आज के इस वीडियो में हम poco वर्सेस poco के बीच में डिटेल में फाइट लगाने वाले हैं। मतलब कि दोस्तों Poco X6 5g versus Poco X5 Pro 5g के बीच में डिटेल में कंपैरिजन करने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों आज के डेट पे poco X5 Pro की जो प्राइस है ऑफिशियली डाउन हो चुकी है, सत्रह हज़ार रुपये में ये फोन आपको मिल जाता है। एंड वैसे भी 2023 का सबसे सुपर हिट ये स्मार्टफोन है। तो चलिए दोस्तों दोनों भी स्मार्टफोन के बीच में डिटेल में कंपैरिजन करेंगे, जैसे कि speed test, camera test, display test, RAM management and जो परफॉर्मेंस है कौन सा फोन का बेटर मिल जाता है, सब कुछ डिटेल में बताएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाला है, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखते रहिए। सो चलिए friends, without wasting time let get started. So friends, ये है poco x series के सबसे best and popular smartphone Poco X6 5g and Poco X5 Pro 5g। तो चलिए दोनों भी स्मार्टफोन के बीच में डिटेल में कंपैरिजन करेंगे। तो सबसे पहले शुरुआत करेंगे दोनों भी स्मार्टफोन्स के कैमरा से। तो Poco X6 5g device में 64 मेगापिक्सल का OIS triple camera मिल जाता है। वही Poco X5 Pro 5g device में 108 मेगापिक्सल का ये ट्रिपल कैमरा मिल जाता है। दोनों भी स्मार्टफोन में 8 मेगापिक्सल का ultra wide angle and 2 megapixel का मैक्रो लेंस मिल जाता है। सेंसर के बारे में बात करेंगे तो Poco X5 Pro 5G device में सैमसंग का HM2 का सेंसर मिल जाता है एंड poco x6 device में ओमनी विजन का सेंसर मिल जाता है। सेल्फी कैमरे के बारे में बात करेंगे तो दोनों भी स्मार्टफोन में 16 मेगापिक्सल का ए सुपर सेल्फी कैमरा मिल जाता है। एंड इसके बाद दोस्तों कैमरा सैंपल्स के बारे में बात करेंगे। वैसे दोनों भी स्मार्टफोन्स के जो कैमरा सैंपल्स है काफ़ी बेटर देखने को मिल जाती है। दोनों भी स्मार्टफोन्स के जो पोर्ट्रेट शॉट है काफ़ी बेटर देखने को मिल जाते हैं। Poco X6 device में देख सकते हैं थोड़ा सा यहाँ पे ब्राइट टोन देखने को मिल जाता है, लेकिन Poco X5 Pro 5G device में थोड़ा सा बूस्टेड एंड सैचुरेटेड टोन देखने को मिल जाएगा। एंड रियर कैमरा के बारे में बात करेंगे तो Poco X5 Pro 5G device में एनहांस बूस्टेड कलर देखने को मिल जाते हैं। वही Poco X6 5G device में थोड़ा सा पिंकिश टाइप का कलर देखने को मिल जाता है। और शार्पनिंग दोनों भी फोन में देखने को नहीं मिलेगा। वैसे पिक्सल डिटेलिंग दोनों भी स्मार्टफोन में काफी बेटर देखने को मिल जाती है। जो शैडोज वगैरह है वो भी काफी बेटर मैनेज करता है। डायनेमिक रेंज के बारे में बात करेंगे तो दोनों भी स्मार्टफोन में काफी बेटर आपको डायनेमिक रेंज देखने को मिल जाएगी। एंड इसके बाद वीडियोग्राफी के बारे में बात करेंगे तो दोनों भी स्मार्टफोन में 4K eight thirty FPS का सपोर्ट मिल जाता है, वो भी स्टेबिलाईजेशन सपोर्ट के साथ। तो दोनों सैंपल में से कौन से फोन का सैंपल सबसे बेटर लगता है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता सकते हैं। एंड इसके बाद दोस्तों दोनों भी स्मार्टफोन की डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करेंगे तो Poco X6 5G device में प्योर आपको ग्लास बैक डिजाइन मिल जाता है and Poco X5 Pro device में प्लास्टिक मतलब कि पॉलीकार्बोनेट का बैक मिल जाता है। साइड की फ्रेम के बारे में बात करेंगे तो दोनों भी फोन में फ्लैट एजेस मतलब कि बॉक्सी टाइप का डिजाइन मिल जाता है, जो कि दोनों भी फोन में प्लास्टिक की फ्रेम मिल जाती है। वैसे दोनों भी फोन के राइट साइड के बारे में बात करेंगे तो power button and volume rocker keys देखने को मिल जाते हैं। Poco X6 device में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर का फीचर मिल जाता है and Poco X5 Pro 5G device में Side mounted physical fingerprint scanner का फीचर मिल जाता है। बॉटम साइड के बारे में बात करेंगे तो दोनों भी फोन में प्राइमरी स्टेरियो स्पीकर मिल जाता है, चार्जिंग पोर्ट है, प्राइमरी माइक्रोफोन मिल जाता है, हाइब्रिड सिम कार्ड ट्रे मिल जाता है। एंड इसके बाद दोस्तों टॉप साइड के बारे में बात करेंगे तो दोनों भी स्मार्टफोन में सेकेंडरी स्टेरियो स्पीकर मिल जाता है, सेकेंडरी नॉइस कैंसलेशन का माइक भी मिल जाता है। बट poco के फोन में देख सकते हैं थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक भी मिल जाता है एंड आईआर ब्लास्टर सेंसर भी मिल जाता है। चलिए दोस्तों बात करेंगे दोनों भी स्मार्टफोन्स के डिस्प्ले के बारे में बात करेंगे तो poco X6 5g device में वन पॉइंट फाइव के रेजोल्यूशन का डिस्प्ले मिल जाता है and Poco X5 Pro device में सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंचेस का फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिल जाता है। वैसे दोनों भी स्मार्टफोन में सेम टू सेम 120 हर्ट्ज का स्मूथ अडप्टिव रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल जाता है। YouTube H D R quality support के बारे में बात करेंगे तो दोनों भी स्मार्टफोन में 4K video H D R का सपोर्ट मिल जाता है, मतलब कि 2160 पिक्सल में दोनों भी स्मार्टफोन्स में यूट्यूब के वीडियोस वॉच कर सकते हैं। एंड इसके बाद दोस्तों डिस्प्ले क्वालिटी के बारे में बात करेंगे, वैसे दोनों भी स्मार्टफोन में काफी तगड़ी एंड आउटस्टैंडिंग डिस्प्ले क्वालिटी देखने को मिल जाएगी, क्योंकि दोस्तों दोनों भी स्मार्टफोन में प्रो एमोलेड डिस्प्ले मिल जाता है, जिसके वजह से दोनों भी स्मार्टफोन में काफी वाइब्रेंट कलर मिल जाते हैं, एनएस एंड बूस्टेड टाइप के कलर देखने को मिल जाते हैं। वैसे poco X6 5g device में थोड़ा सा ब्राइटर डिस्प्ले मिल जाएगा क्योंकि 1800 निट्स का पीक ब्राइटनेस वैल्यू मिल जाती है, लेकिन poco X5 Pro device में 900 निट्स का पीक ब्राइटनेस वैल्यू मिल जाता है, जिसके वजह से थोड़ा सा कम ब्राइटर डिस्प्ले मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको थोड़ा सा बेटर क्वालिटी का डिस्प्ले चाहिए, थोड़ा सा बेजललेस डिस्प्ले चाहिए तो poco x6 काफी बेटर चॉइस है। एंड इसके बाद दोस्तों दोनों भी स्मार्टफोन के प्रोसेसर एंड परफॉर्मेंस के बारे में बात करेंगे तो poco x6 device में स्नैपड्रैगन सेवन एस जेन टू का प्रोसेसर मिल जाता है, वहीं poco X5 Pro device में स्नैपड्रैगन सेवन सेवेंटी एट जी का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। एंड दोनों भी फोन के अंतुतु स्कोर के बारे में बात करेंगे तो दोनों भी फोन में साढ़े पांच लाख से भी ज्यादा स्कोर देखने को मिल जाता है, बट सबसे ज्यादा स्कोर यहाँ पे Poco X5 Pro 5G device में देखने को मिल जाएगा। एंड इसके बाद दोस्तों गेमिंग के बारे में बात करेंगे तो poco के फोन में स्मूथ से लेकर बैलेंस एच डी एच डी आर तक दे सकते आपको एक्सट्रीम ग्राफिक्स का सपोर्ट मिल जाता है। एंड इसके बाद दोस्तों अल्ट्रा एच डी का भी सपोर्ट मिल जाता है। But Poco X5 Pro device में सिर्फ यहाँ पे स्मूथ में आपको एक्सट्रीम ग्राफिक्स का सपोर्ट मिल जाता है, बाकी बैलेंस एच डी एच डी आर में यहाँ पे सिर्फ अल्ट्रा का सपोर्ट मिल जाता है। एंड सबसे best and better powerful gaming हमको Poco X6 5g device में देखने को मिल जाएगी। सो गेमिंग के लिए अगर आपको डिवाइस परचेस करना है तो Poco X6 5g device काफी बेटर चॉइस है। एंड इसके अलावा दोस्तों दोनों भी स्मार्टफोन में 67 वाट का सुपर फास्ट चार्जिंग सपोर्ट मिल जाता है। एंड दोनों भी स्मार्टफोन में पाँच हजार एम एच का बैटरी बैकअप मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों बहुत हो गया फिजिकल कंपैरिजन। अब दोस्तों एक्चुअल में दोनों भी स्मार्टफोन के बीच में फाइट लगाने वाले हैं, मतलब कि स्पीड टेस्टिंग करने वाले हैं। तो चलिए स्पीड टेस्टिंग का सेटअप रेडी कर देते हैं। तो चलिए स्पीड टेस्टिंग की शुरुआत करेंगे रिबूट टेस्टिंग से। तो दोनों भी फोन को क्या करेंगे, सेम टाइमिंग पे रिबूट करेंगे एंड देख लेते हैं कि कौन सा फोन सबसे फास्टर यहाँ पे रिबूट हो जाता है। तो चलिए three two one and start. And दोस्तों वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करेंगे क्योंकि रिबूट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। सो बूटअप लोगो सबसे पहले poco x6 device का आ चुका है एंड इसके बाद Poco X5 Pro device का भी आ चुका है। एंड इसके बाद एम आई यू का जो बूट एनिमेशन है वैसे दोनों भी फोन में सेम टाइमिंग पे आ चुका है।
एंड इसके बाद क्विकली देख सकते हैं Poco X6 5g device यहाँ पे रिबूट हो चुका है। एंड उसके बाद कुछ ही सेकंड के बाद Poco X5 Pro device भी यहाँ पे रिबूट हो चुका है। तो ज़्यादा कुछ खास बड़ा डिफरेंस तो देखने को नहीं मिला है। चलिए दोस्तों, इसके बाद दोनों भी स्मार्टफोन में एक वीडियो रेंडर करके देख लेते हैं, मतलब कि वीडियो को एक्सपोर्ट करके देख लेते हैं। तो दोनों भी फोन में मैंने सेम टू सेम यहाँ पे काइनमास्टर का वर्जन इंस्टॉल किया है। दोनों भी फोन में मैंने सेम लेंथ के वीडियो सेट करके रखा है। एंड इसके बाद वीडियो आउटपुट रेजोल्यूशन सपोर्ट के बारे में बात करेंगे तो poco x6 device में फोर के एट सिक्सटी एफ का सपोर्ट मिल जाता है, but Poco X5 Pro device में क्वालिटी अल्ट्रा एच डी मतलब कि टू के वीडियो एट सिक्सटी एफ का सपोर्ट मिल जाता है। तो चलिए सेम टू सेम रेजोल्यूशन यहाँ पे सेट कर लेते हैं। एंड दोनों भी फोन में क्या करेंगे, सेम टाइमिंग की वीडियो को एक्सपोर्ट करेंगे। सो, कहीं ना कहीं ज़्यादा फास्टर स्पीड मुझे Poco X6 5g device में देखने को मिला है। सो, काफी quickly and faster Poco X6 5g device में वीडियो सक्सेसफुल यहाँ पे एक्सपोर्ट हो चुका है। सो, अगर आपको वीडियो एडिटिंग करने के लिए डिवाइस परचेस करना है सो Poco X6 5g device काफी बेटर चॉइस रहने वाला है। चलिए इसके बाद दोस्तों दोनों भी स्मार्टफोन में एप्लीकेशन लॉन्चिंग स्पीड को टेस्ट करेंगे। तो दोनों भी स्मार्टफोन में सेम टू सेम वाईफाई का कनेक्शन मैंने सेट करके रखा है। तो कुछ ऐप सिस्टम के एप्लीकेशन एंड कुछ ऐप थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है, तो साइड बाय साइड दोनों भी फोन में एप्लीकेशन को लॉन्च करेंगे। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करेंगे गैलरी एप्लीकेशन से। तो यहाँ पे जो गैलरी ऐप है poco x6 device में काफी क्विकली लॉन्च हो गया था। एंड इसके बाद ट्राई करेंगे थीम स्टोर, तो थीम स्टोर दोनों भी फोन में काफी क्विकली लॉन्च हो गया था। एंड इसके बाद ट्राई करेंगे इंस्टाग्राम, तो दोनों भी फोन में काफी क्विकली लॉन्च हो गया है। एंड इसके बाद ट्राई करेंगे फेसबुक, तो फेसबुक भी यार दोनों भी फोन में काफी क्विकली लॉन्च हो गया था। एंड इसके बाद ट्राई करेंगे ट्विटर, सो ट्विटर यहाँ पे little bit Poco X5 Pro device में काफी क्विकली लॉन्च हो गया था। एंड इसके बाद ट्राई करेंगे डिज्नी प्लस हॉटस्टार, तो दोनों भी फोन में काफी क्विकली लॉन्च हो चुका है। एंड इसके बाद ट्राई करेंगे फ्लिपकार्ट, तो फ्लिपकार्ट भी यार दोनों भी फोन में सेम टाइमिंग पे लॉन्च हो चुका है। एंड इसके बाद ट्राई करेंगे अमेजॉन, तो अमेजॉन की जो एप्लीकेशन है Poco X5 Pro device में काफ़ी क्विकली यहाँ पे लॉन्च हो चुका है। एंड इसके बाद ट्राई करेंगे एक ब्राउजर, वैसे ब्राउजर दोनों भी फोन में काफ़ी क्विकली लॉन्च हो चुका है। एंड इसके बाद ट्राई करेंगे यूट्यूब, वैसे यूट्यूब दोनों भी फोन में काफ़ी क्विकली लॉन्च हो चुका है। इसके बाद ट्राई करेंगे प्ले स्टोर, तो प्ले स्टोर भी यार दोनों भी फोन में काफ़ी क्विकली लॉन्च हो चुका है। चलिए इसके बाद एक छोटा सा गेम लॉन्च करके देखेंगे जो कि है हिल क्लाइंब रेसिंग। तो देखते हैं कि कौन सा फोन काफ़ी क्विकली गेम को लॉन्च करता है। सो, काफ़ी क्विकली यहाँ पे Poco X5 Pro DS में काफ़ी क्विकली गेम लॉन्च हो चुका है। सो Poco X5 Pro DS में आज के टाइम पे भी काफ़ी बेटर परफॉर्मेंस मिल जाता है। सो फ्रेंड्स वैसे देखा जाए स्पीड एंड परफॉर्मेंस दोनों भी फोन में काफ़ी बेटर एंड इक्वल इक्वल देखने को मिल जाता है। सो परफॉर्मेंस में एंड स्पीड में वैसे दोनों ही फोन में कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। चलिए इसके बाद दोस्तों बात करेंगे दोनों भी स्मार्टफोन के रैम मैनेजमेंट के बारे में। वैसे दोनों भी स्मार्टफोन में यहाँ पे रैम एक्सटेंशन का फीचर देखने को मिल जाता है। एंड इसके बाद दोस्तों दोनों भी स्मार्टफोन्स के बैकग्राउंड में मैंने same to same application open करके रखा है। एंड कुछ ऐप्स में देख सकते हैं मैंने सोशल मीडिया के पेजेस वगैरह ओपन करके रखा है। तो चलिए देखते हैं कि कौन सा फोन यहाँ पे बार बार प्रीलोड करता है। तो चलिए शुरुआत करेंगे गैलरी ऐप से। तो गैलरी ऐप में कोई भी इशू देखने को नहीं मिला है। थीम स्टोर के बारे में बात करेंगे तो उसमें भी कोई इशू देखने को नहीं मिला है। इंस्टाग्राम में भी कोई इशू देखने को नहीं मिला है। फेसबुक में भी कोई भी इशू देखने को नहीं मिला है। ट्विटर में भी कोई भी इशू देखने को नहीं मिला है।
डिज्नी प्लस हॉटस्टार में भी कोई भी इशू देखने को नहीं मिला है, फ्लिपकार्ट में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड अमेजन के बारे में बात करेंगे तो poco X5 Pro DS में यहाँ पे अमेजन का एप्लीकेशन प्रीलोड हो चुका है। एंड ब्राउजर को ओपन करेंगे तो ब्राउजर में कोई भी इशू देखने को नहीं मिला है। एंड यूट्यूब को ओपन करेंगे तो यूट्यूब यहाँ पे poco X5 Pro DS में पूरा का पूरा प्रीलोड हो चुका है। प्ले स्टोर ओपन करेंगे तो अगेन यहाँ पे प्ले स्टोर भी प्रीलोड हो चुका है। गेम को लॉन्च करेंगे तो गेम में कोई भी इशू देखने को नहीं मिले। तो दोस्तों वैसे देखा जाए तो poco x6 DS में काफी बेटर हमको रैम मैनेजमेंट देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों वैसे देखा जाए तो दोनों भी स्मार्टफोन में जो स्पीड है, परफॉर्मेंस है, काफी बेटर देखने को मिल जाता है। बट हाँ, बेटर गेमिंग एंड कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स अगर आपको चाहिए सो poco x6 DS काफी बेटर चॉइस है। So Friends अगर आपका बजट अंडर ट्वेंटी थाउजेंड के कैटेगरी में है सो poco X6 5g DS थोड़ा सा बेटर चॉइस आपके लिए साबित हो सकता है। वैसे दोस्तों दोनों स्मार्टफोन में से आपको कौन सा फोन सबसे बेटर लगा है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता सकते हैं। तो दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आ चुका होगा। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ एंड फिर मिलेंगे कुछ ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care.